हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। तो आज मैं आपके लिए ये छोटा सा बूट लेके आई हूँ। इतना प्यारा लग रहा है और कितना सुंदर बना हुआ है। बहुत कम समय में ये बन जाता है। आप इसको सिक्स मंथ से लेके वन ईयर के बच्चे के लिए बना सकते हैं। तो देखिए कितना प्यारा बूट है। तो चलिए जल्दी से बनाना स्टार्ट करते हैं। तो हमने यहाँ पर सबसे पहले एक नोट लगा ली है और अब हम यहाँ पर सोलह चैन लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पर सोलह चैन बना ली है। अब हमें देखिए कैसे काम करना है। पूरी रो जो हमें बनानी है, ये जो सारी पट्टी हमें बनानी है बिना धागे लिए हमें बनानी है। तो देखिए इस तरीके से ये जो हमारी चैन है, मैं आपको थोड़ा पास से दिखाती हूँ। तो देखिए हमें अपना जो दूसरा राउंड है वो कैसे स्टार्ट करना है। ये जो हमारी चैन है उसमें हम धागा लेते हुए इस तरीके से, हमें क्रोशिया हुक पे धागा नहीं चढ़ाना है, बिना धागे के हर चैन में से हमें इस तरीके से लेना है और फिर इस तरीके से बनाना है। पूरा राउंड बिना धागे के ही हमें कंप्लीट करना है। तो मैं कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए हमारा एक राउंड कंप्लीट हो गया है। अब हम वर्क को टर्न करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, एक राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है। अब देखिए हमने यहाँ पर एक चैन ले ली है। अब हमें ये दोनों चैन एक साथ नहीं उठानी है, जैसे हम इसको उठाते हैं ना उस तरीके से नहीं बनाना है। हमें पीछे की साइड, ये जो बैक की साइड की चैन होती, चैन का एक धागा होता है, उसको उठाना है इस तरीके से और उसको बनाना है। ये देखिए फिर से एक बार आपको दिखा देती हूँ। ये एक चैन का धागा उठाना है हमें और उसको बनाना है इस तरीके से। ये देखिए सभी राउंड हमें अपने इसी तरीके से कंप्लीट करने हैं। एक धागा उठाना है। चैन में दो धागे होते हैं। ये देखिए मैं एक बार और आपको दिखाती हूँ। चैन में ना ये इस तरीके से दो धागे होते हैं, तो दोनों हमें एक साथ नहीं उठाने हैं। ये पीछे वाला, पीछे वाला हमेशा हमको उठा कर लेना है। तो ये राउंड कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। और ये देखिए हमारा दूसरा राउंड भी कंप्लीट हो गया है। और फिर से अब हम थर्ड लाइन बनाएंगे। तो ये हमने एक चैन ले ली है और ये जो पीछे चैन का धागा होता है उसको उठाते हुए देखिए इस तरीके से ये पीछे वाला हमें धागा उठाना होता है। ये देखिए तो देखिए ये कुछ इस तरीके से बन जाएगा। तो हमें सभी राउंड ऐसे ही बनाने हैं। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर ये सात राउंड बनाए हैं। उसके बाद मैंने ये दूसरा कलर जोड़ दिया है। तो मैं ये अपने सात राउंड कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। आप चाहें तो इसको एक ही कलर में बना सकते हैं, लेकिन मैंने ये, मुझे दो कलर में बनानी थी तो इसलिए मैंने ये दो कलर में बनाई है।
आपको राउंड कंप्लीट करके दिखाती हूँ। तो देखिए मेरे यहाँ पर सात राउंड कंप्लीट हो गए हैं। अब मैं यहाँ पर ये दूसरा कलर जोड़ूंगी। तो एक बार काउंट कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और सात में इस कलर के अभी राउंड कर लिए हैं और चौदह मुझे इस कलर के राउंड करने हैं। उसके बाद फिर से मैं यहाँ पर इस कलर के सात राउंड करूँगी, तो रिपीट कर लूँगी। बराबर बराबर हमें ये दोनों कलर के चौदह चौदह राउंड करने हैं। तो देखिए हमें दूसरा कलर कैसे जोड़ना है। इसी चैन में मैं अपना दूसरा कलर यहाँ पर जोड़ लूँगी इस तरीके से, और ये वाला मैं धागा कट कर दूँगी। फिर से हमें पीछे से धागा लेना है चैन वाला। ये हमें बस इसमें एक ही बात का ध्यान रखना है, ये जो हमारी चैन होती है ना दो, ये हमें पूरी नहीं उठानी है, सिर्फ हमें इसमें से पीछे की साइड का ये जो एक धागा होता है ना पीछे की साइड का, वो उठाना है बस इस तरीके से। और ये मैं सभी अपने राउंड कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये पट्टी तैयार हो चुकी है। इसकी सिलाई करेंगे वो कैसे करनी है वो मैं एक बार आपको बता देती हूँ। तो हम धागा डाल लेते हैं। तो यहाँ पर हमने धागा कट कर दिया था और ये मैंने सुई में धागा डाल लिया है और इस तरह से इसको फोल्ड करेंगे। तो देखिए इसको कैसे सिलना है, जैसे हम लोग जर्सी वगैरह सिलते हैं सेम वैसे ही इसको सिलना है। छोटे-छोटे टांके लगाते हुए हम इसकी सिलाई कर लेंगे। तो मैं यहाँ तक आ जाती हूँ, फिर आपको आगे बताऊँगी। तो यहाँ पर हमने सिलाई लगा ली है और अभी हम इधर लगाएंगे नीचे की साइड में। तो थोड़ा सा हमें यहाँ पर एडी के लिए गोलाई देनी है। तो देखिए कैसे सिलाई करनी है इस तरीके से, जिससे हमारा धागा खींच जाए। इस तरीके से थोड़ा सा हम इसको खींच लेंगे जैसे ये गोलाई आ जाए, ठीक है। बाकी सिलाई हम जैसे यहाँ पे कर रहे थे सेम ऐसे ही करनी है जैसे जर्सी में करते हैं। ये थोड़ा सा गोलाई आ जाती है एडी के लिए। और फिर से हम ऐसे ही सिलाई करेंगे जैसे हमें जर्सी की करनी होती है। तो देखिए हम नीचे की साइड ही हैं अभी, लेकिन इतने से घेरे में हमें कैसे सिलाई करनी है मैं एक बार और आपको बताती हूँ। हमें यहाँ पर एक कोने में गोलाई देनी है हल्की सी, और यहाँ पे भी हमें गोलाई देनी है। तो देखिए कैसे देना है। अब हमें दोनों को एक साथ नहीं जोड़ना है, अलग-अलग इस तरीके से छोटे-छोटे टांके लगाने हैं जिससे हम इसके धागे को खींच सकें। इस तरीके से बना लेंगे और दूसरी साइड में भी। फिर जब हम इसको धागे को खींचेंगे तो यहाँ पर थोड़ा सा इस तरीके से ये सलवट बन जाएगी, इस तरीके से गोल बन जाएगा हमारा नीचे से। और यहाँ पर अच्छे से खींचते हुए नोट लगा लेंगे।
इस तरीके से नोट लगा देंगे अब जब हम यहाँ पर और धागे को कट कर देंगे। सबसे पहले हमने यहाँ की सिलाई की, उसके बाद नीचे की सिलाई की है। अब हम ऊपर के एरिए में हैं तो देखिए कहाँ पे हमें सिलाई करनी है। जहाँ पे ये हमने धागे जोड़े हुए हैं उससे इधर की साइड में थोड़ा सा लेते हुए इस तरीके से, और दोनों को अच्छे से टाइट करके यहाँ पे एक नोट लगा लेंगे। अब हमें एक साथ इनको नहीं सिलना है, जिससे जैसे घूम भरते हैं इस तरीके से हमें यहाँ पर घूम बनानी है, जिससे ये वाली शेप हमारी आ जाएगी। तो देखिए आप देखिएगा जैसे वीडियो में मैं आपको बता रही हूँ सेम ऐसे ही आपको बनाना है। मैं एक साइड को लेकर धागा जब इसकी सिलाई कर रही हूँ, दोनों साइडें मैंने नहीं ली हैं इसकी। तो देखिए अब हम जब इसको धागे को खींचेंगे तो ये इस तरीके से बन जाएगा और जो हमारे बूट की शेप है वो आ जाएगी। ये देखिए बिल्कुल हमारे बूट की शेप आ गई है। बिल्कुल अच्छे से इसको खींच लेंगे और इसको अच्छे से यहाँ पर टक कर देंगे। नोट लगा लेंगे एक अच्छे से। नोट लगाकर धागा कट कर देंगे और इसको सीधा करेंगे। हमारा बूट तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना प्यारा बूट लग रहा है। और इस तरीके से आप यहाँ पर कोई बटरफ्लाई बनाकर लगा सकते हैं या जो भी आपके पसंद का हो फूल वगैरह बनाकर लगा सकते हैं। तो देखिए दोनों बूट तैयार हो चुके हैं। ये मैंने छोटे बच्चे के लिए बनाया है, इसी को आप बड़े साइज में भी बना सकते हैं। चैन आप यहाँ पे 20 ले सकते हैं और साथ साथ राउंड लिए हैं तो राउंड आप 8 ले लें या 9 ले लें, तो इस तरीके से बड़े बच्चों का भी बन जाएगा। तो देखिए कितने प्यारे बूट लग रहे हैं। आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ से लाइक कीजिए, से ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.